हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English. प्रिय व्यूअर्स, Drishti IAS के नए प्रोग्राम Prelims Practice Quiz में हम यूपीएससी और अलग-अलग स्टेट पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को विश्लेषण के साथ हल करेंगे। जानकारी के साथ-साथ सही उत्तर का चयन करते समय कौन से ट्रिक कारगर साबित होते हैं, उन्हें भी सीखेंगे। विकल्पों की छटनी करना, बुनियादी अवधारणा को समझना, तथ्यों और अतिवादी व विशेष शब्दों पर ध्यान देने का अभ्यास करने की भी कोशिश करेंगे। इस कार्यक्रम के तहत हम हर एपिसोड में पांच सवालों को हल करेंगे। टीम दृष्टि द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज नामक पुस्तक श्रृंखला को आधार बनाइए। इसमें यूपीएससी समेत विभिन्न प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए करीब आठ से दस हजार प्रश्नों का संकलन उत्तर व विश्लेषण के साथ तैयार किया गया है। इस सीरीज की कुछ किताबें मार्केट में आ चुकी हैं और कुछ आने वाले समय में आएंगी।
Prelims Practice Quiz session 20 में आपका स्वागत है। आज के इस सेशन का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विश्व के देशों के लिए सार्वभौमिक लैंगिक अंतराल सूचकांक यानी global gender gap index का श्रेणीकरण प्रदान करता है? हमारे ऑप्शंस हैं ए विश्व आर्थिक मंच, बी यूएन मानवाधिकार परिषद, सी यूएन वुमेन या डी विश्व स्वास्थ्य संगठन। तो इसका सही उत्तर है ए यानी विश्व आर्थिक मंच। प्रिय व्यूअर्स, पिछले 10 सालों के सिविल सर्विसेज के पेपर्स देखें तो शायद ही कोई ऐसा मौका रहा हो जब यूपीएससी ने किसी रिपोर्ट या इंडेक्स पर सवाल न बनाया हो। आमतौर पर यूपीएससी पूछता है कि वह रिपोर्ट या इंडेक्स कौन जारी करता है। सवाल को कठिन बनाने के लिए इसके इंडिकेटर्स या सब इंडेक्सेस के बारे में भी पूछा जाता है। अब अपने सवाल पर आते हैं। Global gender gap index World Economic Forum यानी डब्ल्यूईएफ द्वारा जारी की जाती है। फ्रेंड्स, साल 2006 से डब्ल्यूईएफ यह इंडेक्स जारी कर रहा है। इंडेक्स में चार बातों पर ध्यान दिया जाता है और इन्हीं के मेजरमेंट के बेस पर ये रिपोर्ट और इंडेक्स जारी होती है। ये चार आयाम हैं: आर्थिक भागीदारी और अवसर, शैक्षणिक उपलब्धि, स्वास्थ्य और आजीविका एवं राजनीतिक सशक्तिकरण। यानी इन चार आयामों के आधार पर देखा जाता है कि इन्हें पाने के मामले में पुरुषों और महिलाओं के बीच कितना अंतर है। हम यह भी कह सकते हैं कि यहाँ मूल्यांकन इस बात का किया जाता है कि महिलाओं की स्थिति में कितना सुधार हुआ है। इसमें देशों को 0 से 1 के बीच स्कोर किया जाता है, यानी जो देश 1 के करीब स्कोर हासिल करते हैं वे रैंकिंग में ऊपर रहते हैं। 2020 के लिए जो इंडेक्स जारी किया गया है उसमें आइसलैंड पहले, नॉर्वे दूसरे और फिनलैंड तीसरे पायदान पर है। इसमें यमन को सबसे आखिरी यानी एक सौ पायदान पर रखा गया है। पड़ोसी देश पाकिस्तान एक यानी नीचे से दूसरे स्थान पर है, जबकि भारत को इसमें 112वीं रैंक दी गई है। दोस्तों, एक बात और भी ध्यान में रखें कि जेंडर से जुड़े कुछ और भी इंडेक्स हैं जिनमें कभी-कभार उलझन होती है। इन्हें सही से तैयार करें। कुछ एक जैसे नाम के मिलते-जुलते इंडेक्स हम आपको यहाँ बताते हैं, जैसे जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स यानी लैंगिक असमानता सूचकांक। इसे यूएनडीपी यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी करता है, जबकि एक है जेंडर इक्वलिटी इंडेक्स और इसे European Institute for Gender Equality जारी करता है। इसके अलावा एक और इंडेक्स है जेंडर पेरिटी इंडेक्स। इस इंडेक्स को यूनेस्को जारी करता है। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ए। अब अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, मोटर वाहनों के टायरों और ट्यूबों के लिए भारतीय मानक ब्यूरो यानी BIS का मानक चिन्ह अनिवार्य है। कथन दो, एगमार्क खाद्य एवं कृषि संगठन यानी FAO द्वारा जारी एक गुणता प्रमाणन चिन्ह है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा अथवा से सही है अथवा हैं? ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है ए यानी केवल पहला कथन सही है। प्रिय व्यूअर, यहाँ सवाल सामान्य जानकारी पर बना है। यूपीएससी कभी-कभी ऐसे सवाल भी बनाता है जहां वह यह पूछना चाहता है कि लोग, खासकर प्रतियोगी विद्यार्थी, जिस उत्पाद का यूज करते हैं उसके बारे में जानते हैं या नहीं कि उस उत्पाद की पैकिंग पर किस तरह का चिन्ह लगा हुआ है या वह किन चीज़ों से मिलकर बना है। किसी वस्तु को जब हम खरीदते हैं तो उन पर अक्सर किसी तरह का चिन्ह बना होता है। इनमें आईएसआई मार्क ज़्यादातर देखा जाता है। इसी तरह कुछ उत्पादों पर bis मार्क होता है तो वहीं कुछ कृषि उत्पादों पर एगमार्क बना होता है। यहाँ BIS मार्क की बात करते हैं, उससे पहले BIS यानी bureau of indian standard, भारतीय मानक ब्यूरो के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स, भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 2016 के तहत BIS एक सांविधिक निकाय है, लेकिन इसके विकास की प्रक्रिया अंग्रेजों के समय से ही शुरू हो गई थी। 1986 में संसद के एक अधिनियम में BIS जैसे मानक निकाय के गठन की चर्चा की गई, जिसके बाद उन्नीस सौ सतासी में इसका गठन कर दिया गया। लेकिन 2016 में बने नए कानून से 1986 के कानून को समाप्त कर दिया गया। वस्तुओं का मानक क्या होगा, उनकी मार्किंग की जाएगी या नहीं, और अगर की जाएगी तो कौन सी, अनिवार्य या सामान्य, उनका प्रमाणन कैसे किया जाएगा, इन सब बातों को तय करने के लिए BIS राष्ट्रीय मानक निकाय है। फ्रेंड्स, कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं जिनका प्रमाणन और मार्किंग अनिवार्य होती है। केंद्र सरकार इसके लिए समय-समय पर आदेश जारी करती है। जैसे वर्ष 2009 में एक आदेश पारित कर केंद्र सरकार ने मोटर वाहनों के टायरों और ट्यूबों के लिए BIS मानक चिन्ह अनिवार्य कर दिया था। इसलिए पहला कथन यहाँ सही है। दोस्तों, इसके अलावा भी कुछ और वस्तुएं हैं जिनकी अनिवार्य मार्किंग होती है, जैसे घरों में उपयोग में लाए जाने वाले बिजली के तार, दूध पाउडर, संघनित दूध, ऑयल प्रेशर स्टोव, वाहनों में उपयोग में लाए जाने वाले एलपीजी कंटेनर, कास्टिक सोडा आदि।
आपको बता दें कि वर्ष 2018 में सोने की बहुमूल्य धातुओं की BIS हॉलमार्किंग को अनिवार्य कर दिया गया था। 15 जनवरी 2020 को केंद्र सरकार ने एक आदेश जारी कर यह निर्धारित किया कि ऐसी धातुएं केवल वे ज्वेलर्स ही बेच पाएंगे जो BIS के साथ अपना रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे। इसके लिए ज्वेलर्स को एक साल का समय दिया गया है, यानी यह आदेश 15 जनवरी 2021 से लागू होगा। अब हम दूसरे कथन पर आते हैं। यहाँ एगमार्क चिन्ह के बारे में पूछा गया है। बता दें कि यह चिन्ह भारत सरकार का कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय जारी करता है, न कि खाद्य एवं कृषि संगठन। इसलिए दूसरा कथन यहाँ गलत है। यह चिन्ह देश में कानूनी तौर पर लागू है। उन्नीस सौ सैंतीस के कृषि उत्पाद ग्रेडिंग और चिन्हीकरण अधिनियम से इसे मान्यता मिली है। एगमार्क चिन्ह से कृषि उत्पादों की गुणवत्ता का पता चलता है। यह चिन्ह इसलिए जारी किया जाता है कि कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय का विपणन और निरीक्षण निदेशालय जो मानक तैयार करता है, उनका पालन हो रहा है या नहीं। अतः हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए होगा। अब अगला प्रश्न है, भारतीय गुणवत्ता परिषद यानी QCI के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, QCI का गठन भारत सरकार तथा भारतीय उद्योग द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। कथन दो, QCI के अध्यक्ष की नियुक्ति उद्योग द्वारा सरकार को की गई संस्तुतियों पर प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा अथवा से सही है अथवा हैं? तो ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों और डी न तो एक न ही दो। तो इसका सही जवाब है सी, यानी दोनों कथन सही हैं। प्रिय व्यूअर्स, QCI यानी quality council of india की स्थापना गैर लाभकारी सोसाइटी के तौर पर हुई थी। इसका गठन भारत सरकार और औद्योगिक संगठनों ने मिलकर किया था, जिनमें एसोचैम, फिक्की और CII शामिल थे। QCI के गठन का मकसद राष्ट्रीय गुणवत्ता अभियान के जरिए राष्ट्रीय मान्यता संरचना की स्थापना करना और गुणवत्ता को बढ़ावा देना था। फिलहाल 38 सदस्यों की एक परिषद इसका कामकाज देखती है, जिसमें सरकार और उद्योगों की तरफ से बराबर प्रतिनिधि होते हैं। QCI के अध्यक्ष की नियुक्ति प्रधानमंत्री करते हैं, लेकिन इसके लिए औद्योगिक संगठन अपनी सिफारिशें करते हैं। आपको बता दें कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग QCI का नोडल विभाग है। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर सी है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हिंद महासागर नौसैनिक परिसंवाद सिंपोजियम यानी IONS के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, प्रारंभी यानी इनॉग्रल IONS Bharat में 2015 में भारतीय नौसेना की अध्यक्षता में हुआ था। कथन दो, IONS एक स्वैच्छिक पहल है जो हिंद महासागर क्षेत्र के समुद्र तटवर्ती देशों की नौसेनाओं के बीच समुद्री सहयोग को बढ़ाना चाहता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा अथवा से सही है अथवा है? तो ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों और डी न तो एक न तो दो। तो इसका सही उत्तर है बी, यानी केवल दूसरा कथन ही सही है।
प्रिय व्यूअर्स, सिविल सर्विसेज एग्जाम में आयोग अक्सर एक सवाल ऐसा बनाता है जो या तो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से संबंधित होता है या ऐसे संगठन से जिसमें कई देशों की सैन्य भागीदारी होती है। IONS भी ऐसा ही एक प्रयास है जो हिंद महासागर के तटीय देशों और दूसरे देशों की नौसेनाओं को एक साथ लाता है ताकि इन नौसेनाओं के बीच समुद्री सहयोग बढ़े। इस सिंपोजियम में नौसेनाओं के बीच सूचनाओं का आदान प्रदान होता है जिससे नौसेनाओं के बीच आपसी समझ बढ़ती है। इस सिंपोजियम में Australia, Bangladesh, France, Indonesia, UK, UAE, Bharat, Sri Lanka और सऊदी अरब आदि देशों की नौसेनाएं हिस्सा लेती हैं। आपको बता दें कि वर्ष 2018 में IONS की 10वीं वर्षगांठ मनाई गई थी, यानी 2008 में इसका पहला सिंपोजियम हुआ था, न कि 2015 में। अतः पहला कथन यहाँ गलत हो जाता है। गौरतलब है कि यह पहला सिंपोजियम भारत की अध्यक्षता में ही हुआ था। इस प्रकार हमारा सही उत्तर हुआ ऑप्शन बी। अब हमारा आज का पांचवा और अंतिम प्रश्न। इस प्रश्न में एक टर्म दी गई है जिससे संबंधित सही कथन का आपको चयन करना है। तो प्रश्न है, सार्वजनिक अवसंरचना सुविधा यानी ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी। ऑप्शंस हैं ए, एशिया में अवसंरचना के उन्नयन के लिए आसियान का उपक्रमण है जो एशियाई विकास बैंक द्वारा दिए गए साख यानी क्रेडिट से वित्त पोषित है। बी, गैर सरकारी क्षेत्रक और संस्थागत निवेशकों की पूंजी का संग्रहण कर सकने के लिए विश्व बैंक का सहयोग है जो जटिल अवसंरचना सरकारी गैर सरकारी भागीदारियों की तैयारी और संरचना निर्माण को सुकर बनाता है। सी, OECD के साथ कार्य करने वाले विश्व बैंक के प्रमुख बैंकों का सहयोग है जो उन अवसंरचना परियोजनाओं को विस्तृत करने पर केंद्रित है जिनमें गैर सरकारी निवेश संग्रहित करने की क्षमता है। डी, अंकटाड द्वारा वित्त पोषित उपक्रमण है जो विश्व की अवसंरचना के विकास को वित्त पोषित करने और सुकर बनाने का प्रयास करता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी। प्रिय व्यूअर्स, इस सवाल का उत्तर देने से पहले हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इसकी भाषा को सही से समझें। मान लीजिए यहाँ उत्तर बी है यानी GIF विश्व बैंक से संबंधित है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि सभी ऑप्शंस में विश्व बैंक का विकल्प मिले लेकिन उसके आगे की जानकारी गलत दी जाए, तो ऐसे में हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। GIF यानी ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी सरकारों, बहुपक्षीय विकास बैंकों, निजी क्षेत्र के निवेशकों और वित्तदाताओं के बीच साझेदारी है। GIF की स्थापना इसलिए की गई थी ताकि कठिन परियोजनाओं को तैयार करने, उनकी संरचना बनाने और उनको लागू करने में आपसी सहयोग को बढ़ाया जा सके। GIF से इन कठिन प्रोजेक्ट्स के लिए जो भी सपोर्ट दिया जाता है उसे भागीदारों की पूरी तकनीकी अनुभव के साथ ड्रॉ किया जाता है। GIF इस बात की भी जांच करती है कि बाजार में जो प्रोजेक्ट लाए गए हैं वे सरकारों के सतत विकास के लक्ष्य को पूरा करते हैं या नहीं। GIF के वित्त साझेदार ही GIF में वित्तीय योगदान देते हैं। इसकी गवर्निंग काउंसिल में उभरते बाजारों और विकासशील अर्थव्यवस्था के वित्तीय और तकनीकी साझेदार प्रतिनिधित्व करते हैं, जबकि विश्व बैंक समूह और एक वित्तीय साझेदार इसकी उपाध्यक्षता करता है।
तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी। तो ये था हमारा आज का सेशन। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।